आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, हमें क्वेश्चन दिया हुआ है समीकरण p plus q minus x divide by r plus q plus r minus x divide by p plus r plus p minus x divide by q plus 3x upon p plus q plus r equal to zero का हल है। तो देखो ये जो तीन टर्म हैं r, p और जो q वाले टर्म है उनको मैं एक साथ लिख लेता हूँ और इसको मैं इस साइड भेज देता हूँ। तो जब मैं इसका लघुत्तम लूँगा तो बेसिकली मुझे यहाँ पर क्या मिलेगा, बेसिकली यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो मुझे पी क्यू आर मिलेगा, ठीक है। तो जब आर से आर कैंसिल हो जाएगा तो बेसिकली पी क्यू मिल जाएगा, तो, तो P Q into P plus Q minus के एक्स। ऐसे ही सिमिलर यहाँ पर मिलेगा Q R Q plus R minus के एक्स, ठीक है। और यहाँ पर मिलेगा R P R plus P minus के एक्स, ठीक है। और ये माइनस के three x upon P plus Q plus R हो गया। अब हम इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो देखो जब पी क्यू को पी प्लस क्यू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा P square Q plus P Q square. ऐसे ही क्यू आर को क्यू प्लस आर से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, Q square R plus Q R square. ऐसे ही आर पी को तो R square P plus R P square, ये चीज हो गई। माइनस के एक्स कॉमन ले लेते हैं तो यहाँ से हमें पी क्यू प्लस के क्यू आर प्लस के आर पी ये चीज मिल गई। और डिवाइड में हमारा क्या रहेगा, पी क्यू आर डिवाइड में पी क्यू आर और ये माइनस के three x upon P plus Q plus R हो जाएगा, ठीक है। अब मैंने क्या किया कि पी क्यू आर को इधर भेज दिया, P plus Q plus R को इधर भेज दिया। तो यहां से हम कह सकते हैं कि P plus Q plus R multiplied with P square Q plus P Q square plus Q square R plus Q R square plus R square P plus R P square, ठीक है, minus of x multiplied with P Q plus Q R plus R P, ठीक है, और इंटू, इंटू में रहेगा इसके, ये हमारी चीज इंटू में रहेगी। बेसिकली क्या आएगा इंटू में, P plus Q plus R आएगा, और ये माइनस के three x p plus p q r आ जाएगा। अब हम इसको सॉल्व करें तो यहाँ से हमें p plus q plus r multiplied with यही सेम चीज, यानी p square q plus p q square plus q square r plus q r square plus r square p plus r p square, ठीक है, ये चीज मिल गई। अब हम क्या करते हैं, बेसिकली यहाँ से x कॉमन ले लेते हैं। जब यहाँ से x कॉमन लेंगे तो p plus q plus r multiplied होगा हमारा किससे, p q plus q r plus r p से, ठीक है, और माइनस के थ्री पी क्यू आर देगा। ये चीज हमें मिल जाएगी। अब हम बेसिकली क्या करें कि अब हम इसका मल्टीप्लाई करते हैं तो देखो हमें क्या मिलेगा, p plus q plus r ये चीज मिल जाएगी, ठीक है, और यहाँ से p square q plus p q square plus q square r, ठीक है, plus q r square plus r square p plus r p square. तो जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो x मल्टीप्लाइड विद p का पी क्यू से कर देते हैं सबसे पहले, तो p स्क्वायर क्यू, फिर p का बेसिकली आर पी से कर देते हैं तो p स्क्वायर आर, ठीक है, फिर q का हम पहले पी क्यू से कर देते हैं तो क्यू स्क्वायर पी, फिर क्यू का क्यू आर से कर देते हैं तो क्यू स्क्वायर आर, ठीक है, फिर आर का हम क्यू आर से कर देते हैं तो बेसिकली क्या मिलेगा, क्यू आर स्क्वायर, फिर आर का पी आर से कर देते हैं तो आर स्क्वायर पी, और जब हम पी की पी का क्यू आर से मल्टीप्लाई करेंगे तो पी क्यू आर, क्यू का मल्टीप्लाई करेंगे पी आर से तो पी क्यू आर, और आर का मल्टीप्लाई करेंगे तो पी क्यू आर, तो थ्री पी क्यू आर आ जाएगा, तो वो three P Q R three P Q R से कैंसिल हो जाएगा और ये पूरा टर्म इससे कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि हमें x का मान क्या मिलेगा, x equal to p plus q plus r. यही हमारे इस समीकरण का हल है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, आई आई टी, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।